जय हिंद स्टूडेंट्स। biharboard के द्वारा D.El.Ed का जो entrance exam होगा उसका सारा शेड्यूल जारी कर दिया गया है और हम उसको एक्सप्लेन कर दिए हैं, ठीक है। उसका वीडियो चैनल पे पहले से दिया गया है। आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं जो आपको प्रिपरेशन कैसे करना है, कौन-कौन लोग इस में अप्लाई कर सकते हैं, किनको अप्लाई नहीं करना चाहिए और गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन होगा उसके लिए हमें क्या करना चाहिए और कौन-कौन कागजात को तैयार करना चाहिए। तो चलिए एक बार फिर से सब आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel career point nawada में। मैं आप लोगों को बता दूं जो biharboard ने जो शेड्यूल जारी किया उसमें 10 जनवरी से 25 जनवरी तक आप लोगों को entrance exam के लिए आवेदन करना है, ठीक है। आवेदन जैसे आप लोग कर लेंगे उसके बाद आप लोगों का एडमिट कार्ड आएगा, एग्जाम होगा और एग्जाम में जो आपका अंक होगा उसके आधार पर मेरिट बनेगा और आपको कॉलेज दिया जाएगा। मैं बता दूं पूरे बिहार में 60 गवर्नमेंट D.El.Ed कॉलेज हैं जिसका फी दोनों साल का 20,000 के आसपास होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप इस 60 में एडमिशन नहीं ले पाते हैं तो फिर आपका एडमिशन होगा किसी प्राइवेट D.El.Ed कॉलेज में जिसका फी 1,20,000 के आसपास है और टोटल खर्च आपको एक चालीस, एक पचास के आसपास आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा मेहनत कर लेंगे, जागरूक रहेंगे तो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। हाँ, ये बात ध्यान रखिए, प्राइवेट कॉलेज में थोड़ा अटेंडेंस का तो छूट मिल जाता है, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज में अटेंडेंस का कोई रिलीफ नहीं है, आपको क्लास करना ही पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अच्छा चीज़ है, अगर आप क्लास रेगुलर कर लेते हैं तो आपको जॉब में आसानी होगा। तो गवर-, गवर्नमेंट कॉलेज दोनों कंडीशन में अच्छा है, एक तो फी के मामले में, दूसरा जो है वो है पढ़ाई के दृष्टिकोण से। वहाँ पर रेगुलर क्लास करना होता है, अच्छे अच्छे टीचर भी होते हैं और प्रॉपर वे में पढ़ाते हैं, क्योंकि आपको D.El.Ed के बाद सीटेट देना होगा। तो ये समझ लीजिए सीटेट में 50% क्वेश्चंस इस ट्रेनिंग से ही आता है। तो जिनका ट्रेनिंग में अच्छा प्रिपरेशन होता है उनका सीटेट आसानी से निकल जाता है, जिनका प्रिपरेशन अच्छा नहीं होता है वो ही लटकते हैं, ठीक है। दो बार तीन बार एग्जाम देना पड़ता है। अब गवर्नमेंट कॉलेज कैसे मिलेगा ये मैं बता देता हूँ। गवर्नमेंट कॉलेज के लिए आपको नंबर अच्छा लाना पड़ेगा, क्योंकि 60 ही कॉलेज है, उसमें भी आपको रह रहे हैं पटना में, आपको दरभंगा दे देगा तो आपके लिए समस्या होगा। आप रह रहे हैं दरभंगा में, आपको दे देगा वैशाली, आपको दे देगा अररिया, तो फिर आपको दिक्कत होगा। या आप मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं, आपको दे देगा गोपालगंज, आपको दे देगा सहरसा, तो दिक्कत होगा। तो अपने डिस्ट्रिक्ट के जो कॉलेज हैं उसमें एडमिशन चाहिए ताकि कभी छुट्टी हो तो आसानी से अपने घर आ सके, ठीक है। इसके लिए आपको थोड़ा प्रिपरेशन हार्ड करना पड़ेगा। और आपके ज़िला में कौन-कौन और कहाँ-कहाँ गवर्नमेंट D.El.Ed कॉलेज है, मैं उसका लिस्ट आप लोगों को इस वीडियो में दे दूंगा, आप लोग देख लीजिए, उस हिसाब से आप लोगों को प्रिपरेशन करना है। और अगर आइडिया रहेगा जो कहाँ पे है तो जब आ जाता है रिजल्ट उसके बाद अप्लाई करने में भी 10 या 5 कॉलेज का लिस्ट मांगता है, तो वहाँ भी आप आराम से दे सकते हैं, ठीक है।
10 जनवरी से अप्लाई स्टार्ट है। तो इसमें आपको कौन-कौन डॉक्यूमेंट बनवाने हैं ये मैं आप लोगों को बता दूं। जो कैटेगरी वाइज सीट भी होता है, ठीक है, जैसे ईडब्ल्यूएस है, बीसी है, एससी है, एसटी है, आप यूआर का तो होता ही है। तो अब जिस कैटेगरी में हैं उस कैटेगरी का जो आरक्षण है वो लेने के लिए आपको आवश्यक डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होता है। तो आप पहले डॉक्यूमेंट बना लें, ठीक है, ताकि आपको उस कोटि में जो आरक्षण होंगे उसमें जो सीट होगा, जैसे किसी कॉलेज में 100 सीट है तो उस 100 सीट में कुछ सीट 40 सीट समझ लीजिए यूआर का होगा, 10 सीट ईडब्ल्यूएस का होगा, ऐसे करके ईबीसी का होता है, बीसी का होता है, एससी का होता है, एसटी का होता है, ठीक है। तो उस वो जो नंबर ऑफ सीट होता है वो उसी कैटेगरी के कैंडिडेट को मिलेगा। और ये लाभ लेने के लिए आपके पास जो आवश्यक डॉक्यूमेंट है वो होना बहुत ज़रूरी है। आप लोग निश्चित रूप से जो ईडब्ल्यूएस जो जनरल में है, जिनको कोई आरक्षण नहीं मिला था, उनको ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का आरक्षण मिला हुआ है, ठीक है, 10%। तो आप लोग ईडब्ल्यूएस कागज़ बना लीजिएगा, आवासीय आय उसके लिए ज़रूरत होता है। उसके बाद आपको ईडब्ल्यूएस का अप्लाई करना होगा, जाति प्रमाण पत्र भी चाहिए, और उसके बाद आप ईडब्ल्यूएस ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, एक एफिडेविट बना के आपको अंचल में जमा करना होगा, वहाँ से ईडब्ल्यूएस। जैसे बीसी सब है उनके लिए उनको NCL non creamy layer certificate बनवाना पड़ता है। ये सब डॉक्यूमेंट आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अच्छा मार्क्स आ जाएगा तो यूआर में चले जाएंगे, अगर कम मार्क्स आएगा तो कैटेगरी में भी जा सकते हैं ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। मैंने ऐसा भी देखा है जो बहुत सारे स्टूडेंट्स फॉर्म फिल कर लेते हैं और एग्ज़ाम नहीं देते हैं, सोचते हैं डायरेक्ट हम एडमिशन ले लेंगे पैसा के बल पे। तो मैं उन्हें बता दूं, जो ऐसा आप मत कीजिएगा, आप एग्ज़ाम में बैठिएगा, फेल हो जाइएगा ये चलेगा। अगर आप एग्ज़ाम में नहीं बैठे हैं ना तो पैसा देने के बाद भी आपको बिहार में एडमिशन नहीं होगा, ठीक है। वो ज़रूरी है एग्ज़ाम में बैठना, चाहे आपका रिजल्ट जो भी हो। रिजल्ट अच्छा रहेगा तो डायरेक्ट एडमिशन होगा, रिजल्ट अच्छा नहीं होगा तो आपको स्पॉट एडमिशन में भी एडमिशन हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप एग्ज़ाम में नहीं बैठे तो ये संभव नहीं है। तो डॉक्यूमेंट हो गया, गवर्नमेंट कॉलेज कैसे मिलेगा ये मैंने आपको बता दिया। प्रिपरेशन कैसा करना है, तो अभी तक का जो ट्रेंड रहा है ना वो 9-10 लेवल का ही क्वेश्चन पूछा है, यानी कि 9-10 लेवल कहने का मतलब है 9-10 का जो हिस्ट्री है, 9-10 का जो ज्योग्राफी है, आठवां का जो हिस्ट्री ज्योग्राफी है, तो उसी से क्वेश्चंस पूछा है। मैथ का भी स्टैंडर्ड टेंथ ही रखा है, टेंथ का बहुत सारा क्वेश्चंस पूछा है। तो आप लोग प्रिपरेशन करेंगे तो एनसीईआरटी या बीटीबीसी का जो बुक है, ठीक है, बिहार सरकार का, वो बुक से प्रिपरेशन कीजिए और एग्ज़ाम आपका अच्छा होगा, ठीक है। उस इसके बाद आपको क्या समझना है, कौन कौन डिग्री कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज है, वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। हाँ, कॉलेज बताने से पहले आ, कुछ स्टूडेंट्स ने क्वेश्चन पूछा था, जिसलिए मैं वीडियो यह बनाया हूँ, ठीक है। वो उनका क्वेश्चन था, सर मैंने ट्वेल्थ कर लिया है, अब मुझे क्या करना चाहिए, मैं D.El.Ed करूँ या ग्रेजुएशन करूँ। देखिए, अगर आप टीचिंग में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, आप टीचर बनना चाहते हैं और उसमें भी D.El.Ed ही करना है, ठीक है, वो ध्यान से सुन लीजिएगा। आपको टीचिंग में कैरियर बनाना है और आपको D.El.Ed ही करना है, यानी कि डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन ही करना है, तो आप ट्वेल्थ करके D.El.Ed कर लीजिए। अगर आप हायर एजुकेशन में जाना चाहते हैं, टेन नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, और आपको B.Ed करना है, यानी कि बैचलर इन एजुकेशन करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो आपको पहले ग्रेजुएशन करना होगा, फिर ग्रेजुएशन के बाद आपका B.Ed होगा, क्योंकि B.Ed के लिए ग्रेजुएशन जरूरी है और D.El.Ed के लिए इंटर, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया होगा किनको D.El.Ed करना है, किनको B.Ed करना है, क्या ग्रेजुएशन करें या पहले D.El.Ed करें। अगर आपको D.El.Ed ही करना है तो आप इंटर के बाद ही कर लीजिए, ठीक है, और उसके बाद आप ग्रेजुएशन कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। जैसे D.El.Ed कंप्लीट होता है ग्रेजुएशन कर लीजिएगा। ऐसा नहीं है जो ग्रेजुएशन D.El.Ed से पहले होना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट कन्फ्यूजन होता है, सर हम अगर D.El.Ed के बाद ग्रेजुएशन करेंगे तो क्या हमको ग्रेजुएशन का फायदा मिलेगा? तो हाँ बिल्कुल मिलेगा। आप इंटर के बाद D.El.Ed कर लीजिए, D.El.Ed जिस ईयर कंप्लीट होगा उसके बाद आप उसी ईयर में ग्रेजुएशन में एडमिशन करवा लीजिए, चाहे डिस्टेंस से हो चाहे रेगुलर से हो, आपका ग्रेजुएशन वैलिड होगा, यानी कि आप सिक्स टू एट में भी टीचर बन सकते हैं जो अभी ट्वेल्थ का एग्जाम देंगे इस बार, ठीक है। अगर उनको भी D.El.Ed करना है तो भी एंट्रेंस का फॉर्म भरेंगे, क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा जो एक फरवरी से आपका एग्जाम है और संभवतः मार्च में आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो जो जब यह प्रक्रिया D.El.Ed का शुरू होगा उस समय तक आपका इंटर क्लियर हो चुका रहेगा, तो आप आराम से भर सकते हैं, ठीक है। तो सब कुछ देख कर कीजिए। अगर आपको अभी भी किसी भी बात का डाउट हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूं जो D.El.Ed का प्रिपरेशन मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को करवा दूं, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो आप इधर उधर मत भटकिए, आपको जो भी ऑथेंटिक जानकारी चाहिए वो हमारे चैनल से मिल जाएगा। आपको जो पर्सनल डाउट हो वो कमेंट में बताइए, उसका भी हम सोल्यूशन दे देंगे। अच्छा लगे तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक जो D.El.Ed करने वाले हैं जिनके मन में कोई डाउट है तो उन तक पहुंचाइए, ठीक है। चलिए तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन कहाँ कहाँ किस जिला में है, ठीक है। तो चलिए वो देखते हैं। तो चलिए देखते हैं राजकीय यानी कि गवर्नमेंट कोटि के महाविद्यालयों की सूची। जैसे देखिए district institute of education and training DIET, जो प्रत्येक जिला में ऐसे कहाँ का है, श्रीनगर पूर्णिया, कितना सीट है डेढ़ सौ, यानी कि district institute of education and training DIET में डेढ़ सौ विद्यार्थी का नामांकन होगा, ठीक है। उसी प्रकार district institute of education and training DIET Araria पचास ही है यहाँ पे, ठीक है। Forbesganj district DIET Kishanganj दो सौ seat, Mahatma Gandhi district institute of education and training DIET Tilakpatti, ठीक है, तो डेढ़ सौ seat. Block institute of education and training ये बाइट के नाम से जाना जाता है, 100 सीट है कटिहार में, ठीक है। ये सब government college. District institute of education and training DIET क्या है, पूर्व सराय मुंगेर 100 सीट है। उसी प्रकार से आप आगे देखिएगा तो फिर ये हो गया मुंगेर का, फिर ये हो गया लखी लखीसराय का 200 सीट, ये हो गया शेखपुरा 150 सीट, ये है खगड़िया 150 सीट, बेगूसराय ये 150 सीट, ठीक है। चलिए उसी प्रकार से क्या क्या है देखिए, बेगूसराय का हो गया पीटीईसी, ठीक है, प्राइमरी टीचर एजुकेशन कॉलेज, ये भी गवर्नमेंट है, 150 seat. District institute of education and training DIET Bhagalpur 150, PTEC 150, PTEC Bhagalpur देखिए 150, कितना भागलपुर में अच्छा खासा सीट है, ठीक है। उसके बाद है बांका का भी है 150 सीट। फिर चलते हैं आगे, तो आगे देखिएगा तो यहाँ पे है मधेपुरा 200 सीट, मधेपुरा जो है पीटीईसी 200 यानी कि 400 हो गया। मुजफ्फरपुर में district institute of education and training DIET Rambagh में मुजफ्फरपुर में 200 सीट। फिर है देखिए पीटीईसी चंदवारा मुजफ्फरपुर में 150 सीट। फिर है पीटीईसी पटही मुजफ्फरपुर 200 सीट। देखिए तो मुजफ्फरपुर पीटीईसी पोखरैरा 250 सीट, तो और फिर डाइट होगा, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा सीट कहाँ पे है, मुजफ्फरपुर में, देख लीजिए कितना है, 200, 200, 400, 400, 2, 6, 1, 7, 800 करीब सीट है मुजफ्फरपुर में, ठीक है। मुजफ्फरपुर के लिए तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। फिर वैशाली में 200 सीट, तो इसी प्रकार से अपना अपना हम बढ़ा देते हैं, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। इतना है, 30 हो गया इधर, फिर डाइट दरभंगा 150, फिर बाइट माधोपट्टी 200, तो दरभंगा में टोटल कितना हो गया 350। फिर मधुबनी में नारायण में है 100 सीट, गोगरडिया में है 150 सीट, ठीक है। तो ऐसे ही करके ये 60 है। उसके बाद तो बहुत सारे हैं प्राइवेट कॉलेज, ठीक है। मैं ऐसे करके स्लाइड कर देता हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर चेक कर सकते हैं जो कहाँ कहाँ कौन कौन सीट है, ठीक है। तो इस प्रकार 306 टोटल है, ठीक, और साठ तीन सौ छियासठ कॉलेज है, ठीक है, ये समझ लीजिएगा 366 है। तो एडमिशन हो ही जाएगा, आप अच्छा खासा नंबर ला लेंगे तो, ठीक है। चलिए 306 लास्ट में देख रहे हैं, गोपालगंज का है 50 है, के नाम है इंद्रकाली रामजी सिंह B.Ed कॉलेज, 50 सीट, 50 सीट कहीं 100 सीट ऐसे करके दिया हुआ है। चलिए तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।